Trading ग्रुप में आप सभी लोगों को एक बार फिर से स्वागत करते हैं। सो दोस्तों, budget day totally boring day रहा। मॉर्निंग में कहीं ना कहीं थोड़ा अपर साइड की मोमेंटम यहाँ से हम लोगों को देखने को मिला। मार्केट ऊपर भी आया, धड़ाक से मार्केट नीचे गिरा, फिर रिकवरी हुआ, देन साइड ड्यू टू वॉलेटिलिटी। जिस टाइप से प्रीवियस बजट डे रहता था, बहुत बड़े बड़े मोमेंटम करता था, कोई भी सपोर्ट या रेजिस्टेंस ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के साथ मिनिमम 0.50% तो मोमेंटम कर देखने को मिल ही जाता था। बट यहाँ पर after the resistance breakout no doubt 0.50% momentum नहीं देखने को मिला। एंड मैंने यहाँ पर खुद बाइंग पोजीशन बनाया था, मार्केट ऊपर गया, मुझे बहुत ही अच्छे प्रॉफिट भी यहाँ पर देखने को मिल रहा था। बट मेरा मिनिमम टारगेट तक यहाँ पर 0.50 एटलीस्ट मेरा टारगेट हिट हो जाए, बट ऐसा नहीं हुआ। मेरा यहाँ पर एसएल हिट हो गया। मैंने बजट डे के अंदर अपने एसएल बुक कर लिया, जैसे मैंने आप लोगों को टुमारो प्रेडिक्शन वीडियो के अंदर एक्सप्लेन किया था कि मेरा कहीं ना कहीं आफ्टर द रेजिस्टेंस ब्रेकआउट मेरा एक बाइंग साइड की पोजीशन रहेगा या सपोर्ट ब्रेकडाउन करेगा सेलिंग साइड की पोजीशन। स्टार्टिंग में रेजिस्टेंस ब्रेकआउट किया तो मैंने यहाँ पर बाइंग किया, पोजीशन को होल्ड किया। टू बी ऑनेस्ट यहाँ पर बहुत ही जबरदस्त प्रॉफिट देखने को मिल रहा था, बट मेरा टारगेट था 0.50 एट लीस्ट मुझे इतना आ जाए, बट वो कहीं ना कहीं देखते हुए नहीं मिला। मार्केट सैड एंड फॉल्ट हुआ और यहाँ पर मेरा एसएल कहीं ना कहीं हिट हो गया। राइट now अभी कल की एनालाइज हम लोग कैसे कर सकते हैं, कल मार्केट के अंदर कैसे मोमेंटम हो सकते, चले थोड़ा डिस्कस कर लेते। हालांकि यहाँ पर अगर आप लोग आज देखोगे मार्केट के अंदर गैप अप, मतलब मार्केट ऊपर आया, after the upper side momentum market upper side में होल्ड नहीं कर पाया, डायरेक्ट नीचे गिर गया। नीचे गिरने के बाद मार्केट थोड़ा रिकवरी किया और ओवरऑल डाउन साइड में क्लोजिंग दिया। तो यहां से और यहां तक आप देखोगे मार्केट कहीं ना कहीं आज के डे में 1 फरवरी में बेयरिश है। क्यों? बिकॉज मार्केट ने हायर लेवल पे प्राइस को सस्टेन नहीं कर पाया। हायर लेवल पे तो प्राइस आया बट हायर लेवल पे प्राइस सस्टेन नहीं हो पाया, ये कहीं ना कहीं एक माइनस पॉइंट है। बट इसका मतलब यही नहीं कि कल हम लोग टोटली बेयरिश सिचुएशन में चले जाएंगे, बिकॉज अगर आप लोग ओवरऑल प्रीवियस 2 3 4 दिनों की चार्ट देखोगे तो मार्केट बुलिश है। यहां से लेके यहां तक अपर साइड की मोमेंटम हुआ, कंटिन्यू अपर साइड मोमेंटम कह सकते हो, और उसके बाद मार्केट के अंदर थोड़ा रिटेस्ट बनाया। अगर मैं अगर आप लोगों को कैलकुलेशन करके बताऊं कि मार्केट के अंदर आप देखोगे अराउंड मार्केट के अंदर 400 पॉइंट की मोमेंटम दिया, 167 अराउंड 30-40% की डाउनफॉल हुआ। जितना पॉइंट की मार्केट ने ऊपर आया उसका 30-40% डाउनफॉल हुआ। इससे नॉर्मल रिट्रेसमेंट अगर यहाँ पर 70% डाउनफॉल हो जाता या 100% डाउनफॉल हो जाता तो मैं कह सकता कि मार्केट की ओवरऑल पिक्चर कहने की बेयरिश है। So overall picture no doubt it's bullish. तो कल सिनेरियो में हम लोग कैसे trade करने की प्लानिंग करेंगे, कल मान के चलो मार्केट गैप डाउन खुल जाता है, right. After the gap down अगर कोई रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होते हुए देखने को मिलता है तो no doubt overall market scenario के हिसाब से यहां पर हम लोग एक अपर साइड की अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट करने की पूरी कोशिश करेंगे, राइट। एंड एज्यूम करो कि मार्केट कहीं ना कहीं फ्लैट ओपन हुआ, आफ्टर द फ्लैट ओपनिंग अगर नीचे आ रहा है, कोई सपोर्ट ब्रेकडाउन भी कर रहा है, तो भी मेरा यहाँ पर कोई भी सेलर पॉइंट ऑफ व्यू नहीं होगा। मेरा टोटली प्लान ऑफ एक्शन ये रहेगा कि यहाँ से कोई एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट करे, देन मैं एक अपर साइड की पोजीशन में व्यू रखूं। क्यों? बिकॉज मार्केट की ओवरऑल पिक्चर देखो, जैसे मैंने आप लोगों को एक्सप्लेनेशन किया, मार्केट के अंदर 400 पॉइंट की कंटिन्यू अपर साइड मूवमेंट हुआ और उसमें से जस्ट 167 मतलब 30-40% की अराउंड डाउनफॉल मूवमेंट हुआ। तो ये कहने की अभी भी बुलिश सिचुएशन के अंदर या बुलिश सेंटीमेंट के अंदर ही मार्केट खड़ा हुआ है। इवन अगर कल को मार्केट गैप अप खुलते हुए रेजिस्टेंस ब्रेकआउट करता है तो भी मेरा कहने की यहाँ पर अपर साइड का व्यू होगा। फ्लैट ओपन होती है, कोई रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होता है तो भी अपर साइड की व्यू होगा। तो इसका मतलब क्या, कल मैं किसी भी हालत में डाउन साइड के लिए जाऊंगा ही नहीं, जा सकता हूं, कुछ कंडीशन है। क्या कंडीशन है? एज्यूम करो after the gap up opening market के अंदर कोई भी डबल सपोर्ट ब्रेकडाउन देखते हुए मिलता है, बिकॉज मार्केट की करंट सेंटीमेंट कहने की बुलिश है। उसके बाद आफ्टर द सपोर्ट ब्रेकडाउन और एक सपोर्ट मार्केट कहने की ब्रेकडाउन कर रहा है, मतलब जिसको हम लोग कहते हैं double support breakdown. Double support breakdown अगर यहां पर देखते हुए मिलता है तो मैं यहां पर डाउन साइड के लिए अपॉर्चुनिटी फाइंड आउट कर सकता हूं। अगर after the gap up opening market के अंदर कोई भी डबल सपोर्ट ब्रेकडाउन देखते हुए मिलता है, इन दैट सिनेरियो मैं कहने की मार्केट के अंदर डाउन साइड की पोजीशन ले आ, मतलब देख सकता हूँ डाउन साइड के लिए, बिकॉज इतना बुलिश मार्केट में डाउन साइड की पोजीशन डबल सपोर्ट ब्रेकडाउन ना होना और गैप अप खुलते हैं, गैप डाउन ना, गैप अप खुलते हुए डबल सपोर्ट ब्रेकडाउन होना चाहिए, right. I hope all of you understand. Bank Nifty को एक बार देख लेते हैं। बैंक निफ्टी भी आप देखोगे कहीं ना कहीं थोड़ा वॉलेटिलिटी को क्लोज हुआ, but as compare to Nifty bank Nifty कहीं ना कहीं थोड़ा यहाँ पर बुलिश का साइन ज्यादा है। जैसे आप देखोगे यहाँ पर कहीं ना कहीं हम लोगों को एक नया नया हाई, लोअर हाई देखते हुए कहीं ना कहीं यहाँ पर हम लोगों को देखने को मिल रहा है यूजुअली। जैसे आप देखोगे यहाँ पर जो हाई लगाया, यहाँ पर जो हाई लगाया, यहाँ पर जो हाई लगाया, तो नया नया हाई यहाँ पर देखते हुए मिल रहा था। बट यहाँ पर निफ्टी के अंदर ऐसा नहीं, निफ्टी कहीं ना कहीं नया नया लो लगाते हुए नीचे आ रहा, आ रहा था और यहाँ पर नया नया हाई लगाते हुए मार्केट ऊपर आ रहा था। तो इसीलिए as compare to Nifty bank Nifty कहीं ना कहीं थोड़ा यहाँ पर ज्यादा ही बुलिश है। In that scenario no doubt अगर गैप डाउन ओपन होते हुए कोई रेजिस्टेंस ब्रेकआउट होता है तो अपर साइड की अपॉर्चुनिटी है, फ्लैट ओपन होते नीचे आ जाता है, डाउन साइड की कोई अपॉर्चुनिटी नहीं है मेरे हिसाब से। आफ्टर रेजिस्टेंस ब्रेकआउट यहाँ पर एक अपर साइड की अपॉर्चुनिटी अकॉर्डिंग टू दिस। अगर मार्केट यहाँ पर गैप अप खोल दे, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट हो जाता है तो एक अपर साइड की अपॉर्चुनिटी है। सेम निफ्टी की तरह after the gap up opening double support breakdown पे मैं डाउन साइड के लिए जा सकता हूं, नहीं तो मेरे यहाँ पर कोई भी डाउन साइड का व्यू नहीं है। Only for only one condition, gap up opening and उसके बाद double support breakdown. Okay, so I hope all of you understand and let's see, देखते हैं अभी कल मार्केट के अंदर किस हिसाब से मोमेंटम करता है। ओके।